अभी तक एक विवस्ता रही है कि जो DPSU's हैं, डिफेंस PSU's हैं, जिसमें ओर्डिनेंस फैक्टरी डेपोज हैं और अन्य फैक्टरीज हैं, हिंदुस्तान अडिनलॉटिकल हैं, अन्य फैक्टरीज वहाँ अधिकतर जो देश की आवश्रक्ता थी उसके डिफेंस एकुप्मे का मैनुफैक्टरिंग होता था, एम्मुनिशन का मैनुफैक्टरिंग होता था, वो तमाम मैनुफैक्टरिंग चल रहा है, अच्छा मैनुफैक्टरिंग हो रहा है, उनका योगदान भी है, लेकिन ये भी पास्तरिक्ता है कि बहुत अधिक हमें एकुप्मेंट इतिहासिक रिष्टी से विदेशों से मंगवाना पड़ता है और अभी तक जहां तक हमारी स्थानिय शमता है DPSU की उनमें जो indigenous content है जो उसमें भारतिय योगदान है वो धीरे-धीरे बढ़ता चला जा रहा है आज 50 स्थास फीसदी से लेकर 85-90 परसेंट जो तरह तरह का इक उपन बनता है उसमें indigenous प्राइवेट सेक्टर के लिए यह प्राइवेट सेक्टर भारतिये कंपनीज होंगी यह जॉइंट वेंचर चाहे कुछ equity का चाहे transfer of technology का किसी भी original equipment manufacturer के साथ कर सकती है और उसके संबंध में जो RFP proposals अभी आएंगे वो sergeant group से आएंगे कई भारतिये बड़ी बड़ी company our defense manufacturing उन्होंने आरंब की है joint ventures enter की है उनका नाम लेने की मैं आवश्कता नहीं सुनता लेकिन हर platform में एक भारतिये company को select किया जाएगा और जैसा कि अभी मेरे साथी ने बताया fighter aircrafts, helicopters, submarines, main battle tanks, यह जितने भी equipments है यह इस प्रकार के ammunition और आवश्कताओं के मुताबिक इनको खोला जा रहा है इस प्रकार के अमुनिशन और आवश्कताओं के मुताबिक इनको खोला जा रहा है these are some details which are never made public and therefore what is the availability, what is the shortage, these are things which are better if the member wants to know I can tell him otherwise but it's better in larger public interest not to make a disclosure